Arvind Kejriwal ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और भविष्य के लिए एक मिसाल कायम कर दी है, एक नजीर कायम कर दी है। विपक्ष को भारतीय जनता पार्टी से कैसे लड़ना है उसकी कहीं ना कहीं उन्होंने एक मिसाल कायम कर दिया, उसका एक मंत्र दे दिया है और मैं आपको समझाने वाला हूं कैसे। दोस्तों, आपको इस बात को समझना पड़ेगा कि Arvind Kejriwal के खिलाफ इस मामले में एक पैसा, एक पैसा रिश्वत के तौर पर कहीं नहीं मिला। अगर कहीं पर ढेरों पैसा निकल रहा होता है इस मामले में, जाहिर सी बात है इन सवालों का जवाब देना Aam Aadmi Party के लिए मुश्किल हो जाता, जैसा कि हमने पश्चिम बंगाल में देखा था जब उनके मंत्री के घर से ढेरों पैसा निकल रहा था, तब Arvind Kejriwal फंस जाते। और अगर ऐसा होता तो Aam Aadmi Party के खात्मे की उल्टी गिनती शुरू हो जाती, मगर ऐसा हुआ नहीं। मैं आपको बताता हूं चोरी कहां पकड़ी गई और इसका जिक्र Aam Aadmi Party तमाम डिबेट्स में भी कर रही है। यह है बंगारू लक्ष्मण, याद कीजिएगा दोस्तों, एक स्टिंग ऑपरेशन किया गया रक्षा सौदों में दलाली को लेकर, और उसमें देखा गया था कि बंगारू लक्ष्मण जो उस वक्त भाजपा के अध्यक्ष हुआ करते थे, वो कैमरे पर पैसा लेते हुए पकड़े गए थे और बात वहां नहीं रुकी थी, वहां पर उन्हें सजा भी मिली थी। Aam Aadmi Party यही कह रहा है कि Arvind Kejriwal मामले में एक पैसा सबूत के तौर पर नहीं मिला है कि रिश्वत ली गई है, मगर यहां पर देखिए भाजपा के पूर्व अध्यक्ष बंगारू लक्ष्मण को चार साल की सजा मिली थी प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट में। भाजपा बार बार कह रही है कि Arvind Kejriwal जेल चले गए, जेल चले गए, और इसीलिए उन्हें अपने पद पर रहने का नैतिक अधिकार नहीं है। Aam Aadmi Party कह रही है, किस नैतिकता की बात तुम कर रहे हो? क्या तुम भूल गए अमित शाह को? क्योंकि अमित शाह को भी तड़ी पार किया गया था, सिर्फ जेल में नहीं डाला गया था, तड़ी पार किया गया था। और आज अमित शाह भारतीय जनता पार्टी के दो सबसे ताकतवर लोगों में से हैं, यानी कि ये दोनों ही तर्क धराशायी हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात, पहले भारतीय जनता पार्टी क्या कहती थी, याद कीजिएगा कि भाई संजय सिंह को बेल मिल गई है मगर Arvind Kejriwal को नहीं मिली, इसका मतलब Arvind Kejriwal का दोष है। उसके बाद क्या हुआ, Arvind Kejriwal को ईडी के मामले में बेल मिल जाती है। फिर भाजपा क्या कहती है, भाई सीबीआई का केस है, Arvind Kejriwal को उस मामले में भी बेल मिल जाती है। सबसे बड़ी बात, ईडी के यानी प्रवर्तन निदेशालय के जिस मामले में Arvind Kejriwal को बेल मिली थी वो था prevention of money laundering act, जिसमें बेल नामुमकिन होती है। यह तभी बेल मिलती है जब अदालत इस बात को लेकर आश्वस्त हो कि सबूत पुख्ता नहीं है और व्यक्ति कहीं भाग नहीं जाएगा, और उन्हें बेल मिल जाती है। सीबीआई के मामले में भी जब मामला सुप्रीम कोर्ट में था, याद कीजिएगा, जस्टिस भूयां ने सीबीआई को पिंजरा बंद तोता बताया था, यानी कि आज से 11-12 साल पहले सीबीआई के बारे में जो कहा गया था उसे सुप्रीम कोर्ट दोहरा रहा है। सबसे बड़ी बात, जस्टिस भूयां ने यह भी कहा था कि हम नहीं जानते हैं कि Arvind Kejriwal को दफ्तर जाने से क्यों रोक लगाई गई है, मगर चूंकि ईडी के मामले में अदालत का फैसला आ गया है इसलिए हम इस पर कुछ नहीं कहना चाहते, क्योंकि आप जानते हैं प्रवर्तन निदेशालय के मामले में जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था तब यह बात सामने आई थी। कहने का अर्थ साफ है, भाजपा के पास इस वक्त कोई तर्क नहीं है Arvind Kejriwal को लेकर। ऊपर से Arvind Kejriwal ने न सिर्फ इस्तीफा दे दिया है बल्कि उनकी जगह Atishi Marlena जो हैं वो दिल्ली की मुख्यमंत्री होंगी। Atishi जो Arvind Kejriwal और Aam Aadmi Party के टॉप लीडरशिप में से गिनी जाती हैं, Atishi जो जवाब होंगी उस सारे प्रोपेगेंडा का जो सामने उभर कर आया था स्वाति मालीवाल एपिसोड के बाद, उस घटनाक्रम के बाद Atishi मुख्यमंत्री बन गई हैं और वो ये कह रही हैं कि इस मुश्किल मौके पर मैं अपील करना चाहती हूं Aam Aadmi Party के काडर से कि मुझे बधाई ना दें, क्योंकि यह चुनौती बहुत मुश्किल है। सुनिए क्या कहा उन्होंने।
मेरा अपने सभी कार्यकर्ताओं से, सभी विधायक साथियों से, दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोध है, आप में से कोई मुझे बधाई मत दीजिएगा, आप में से कोई मुझे माला मत पहनाइएगा, क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज ने आज इस्तीफ़ा दिया है। मैं एक बार फिर Arvind Kejriwal जी का धन्यवाद करती हूँ जो उन्होंने मुझ पर भरोसा दिलाया, मुझे मुझ पर भरोसा दिखाया है। और मैं दिल्ली के लोगों की तरफ से फिर से एक बार ये कहूँगी कि वो जल्द ही आने वाले चुनाव के बाद Arvind Kejriwal जी को अपना मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं।
Atishi वहां नहीं रुकी दोस्तों, उन्होंने यह भी कहा कि मैं धन्यवाद देना चाहती हूं कि Arvind Kejriwal ने इस लायक समझा कि मैं दिल्ली की मुख्यमंत्री बन सकूं। आपको समझना पड़ेगा दोस्तों, इससे पहले दिल्ली की मुख्यमंत्री शीला दीक्षित थीं, जिन्होंने दिल्ली को कहां से कहां पहुंचा दिया। अब Atishi वो व्यक्ति जो Aam Aadmi Party की न सिर्फ माइक्रो मैनेजर थीं, बल्कि जब Arvind Kejriwal, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह सब जेल में थे, तब Atishi और सौरभ भारद्वाज ने कमान संभाल रखी थी। Atishi के हाथ में शिक्षा मंत्रालय था, इसीलिए वो धन्यवाद दे रही हैं Arvind Kejriwal का। सुनिए वो क्या कह रही हैं।
मेरे गुरु Arvind Kejriwal जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिन्होंने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझ पे भरोसा किया। ये सिर्फ Aam Aadmi Party में हो सकता है, Arvind Kejriwal जी के नेतृत्व में हो सकता है कि एक फर्स्ट टाइम पॉलिटिशियन एक राज्य की मुख्यमंत्री बने। मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ, शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनाव की टिकट भी नहीं मिलती, लेकिन Arvind Kejriwal जी ने मुझ पे भरोसा किया, मुझे विधायक बनाया, मुझे मंत्री बनाया और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दी है।
मुझे सुख, मैं खुश हूँ कि Arvind Kejriwal जी ने मुझ पे इतना भरोसा किया है, लेकिन जितना सुख आज मेरे मन में है, आज उससे बहुत ज़्यादा दुख भी मेरे मन में है। दुख इसलिए कि दिल्ली के लोकप्रिय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई Arvind Kejriwal जी आज इस्तीफा दे रहे हैं। मैं आज ये ज़रूर कहना चाहती हूँ Aam Aadmi Party के सभी विधायकों की तरफ से, दिल्ली की दो करोड़ जनता की तरफ से, कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंत्री है और उस मुख्यमंत्री का नाम Arvind Kejriwal है। भारतीय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से Arvind Kejriwal जी को परेशान करने की, उनके खिलाफ षड्यंत्र रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी। एक ऐसा आदमी जो अपनी आईआरएस कमिश्नर की नौकरी ठुकरा सकता था, एक ऐसा आदमी जो एक नई पॉलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनाव लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था, ऐसे आदमी पर, ऐसे ईमानदार आदमी पर भारतीय जनता पार्टी ने भ्रष्टाचार के आरोप लगाए, झूठे केस किए, फर्जी केस किए, अपनी एजेंसीज ईडी को, सीबीआई को उनके पीछे छोड़ दिया, उनको झूठे मुकदमे में छह महीने तक जेल में रखा। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ उनको जमानत नहीं दी, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार के मुंह पे तमाचा मारा, उनकी एजेंसीज के मुंह पे तमाचा मारा। उन्हें कहा कि इनकी एजेंसीज, केंद्र सरकार की एजेंसीज एक पिंजरे में कैद कैद तोते की तरह हैं और Arvind Kejriwal जी की गिरफ्तारी गलत थी। अगर Arvind Kejriwal जी की जगह कोई और मुख्यमंत्री होता, कोई और नेता होता, तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठने के बारे में। लेकिन Arvind Kejriwal जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास तो छोड़िए, शायद दुनिया के इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो। उन्होंने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोर्ट का फैसला काफी नहीं है, मैं जनता की अदालत में जाऊंगा। जब दिल्ली की जनता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं, जब दिल्ली की जनता कहेगी कि तुम ईमानदार हो, तब मैं मुख्यमंत्री की कुर्सी पे बैठूंगा। मुझे नहीं लगता कि हमें लोकतंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उदाहरण मिलेगा जो आज Arvind Kejriwal जी ने देश के सामने रखा है। दिल्ली भर में लोग बहुत दुखी हैं Arvind Kejriwal जी के इस्तीफे से।
Atishi कह रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने जैसा षड्यंत्र किया है उसका मुंहतोड़ जवाब दिल्ली की जनता देगी और दिल्ली की जनता भाजपा से खासी नाराज है। सुनिए क्या कह रही हैं Atishi.
तो आज सभी दिल्ली वाले ये प्रण ले, ले रहे हैं, सभी दिल्ली वाले इतने गुस्सा हैं, भारतीय जनता पार्टी के षड्यंत्र से नाराज हैं और अपने बेटे, अपने भाई Arvind Kejriwal जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री देखना चाहते हैं। क्यों देखना चाहते हैं दिल्ली वाले Arvind Kejriwal जी को फिर से मुख्यमंत्री? क्योंकि उन्हें पता है कि Arvind Kejriwal ही ऐसे ईमानदार मुख्यमंत्री हैं जिनकी वजह से उन्हें फ्री बिजली मिली है। उन्हें पता है कि अगर Arvind Kejriwal जैसे ईमानदार व्यक्ति मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनको फ्री बिजली मिलनी बंद हो जाएगी। उन्हें पता है कि Arvind Kejriwal जैसे ईमानदार व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो उनके बच्चों के सरकारी स्कूल बदहाल हो जाएंगे। उनको पता है कि Arvind Kejriwal जैसे ईमानदार व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री नहीं रहे तो जो अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में अच्छा इलाज मिलता है, मुफ्त दवाइयाँ मिलती हैं, वो बंद हो जाएंगी। उन्हें पता है कि अगर Arvind Kejriwal जी मुख्यमंत्री नहीं रहे तो मोहल्ला क्लिनिक बंद हो जाएगी। Arvind Kejriwal मुख्यमंत्री नहीं रहे तो दिल्ली में महिलाओं की फ्री बस यात्रा बंद हो जाएगी, बुजुर्गों की तीर्थ यात्रा बंद हो जाएगी। क्योंकि उन्होंने देखा है कि भारतीय जनता पार्टी की 22 राज्यों में सरकार है, किसी एक राज्य में भी वो फ्री बिजली, अच्छे स्कूल, अच्छे अस्पताल, मोहल्ला क्लिनिक, फ्री बस यात्रा नहीं दे पाते हैं। और एक ईमानदार Arvind Kejriwal है जो दिल्ली के लोगों को इतना कुछ देता है। तो दिल्ली के लोग, Aam Aadmi Party के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक, चुनाव तक मुख्यमंत्री होने के नाते अब एक ही उद्देश्य से काम करेंगे कि हमें Arvind Kejriwal जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है। जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को संभाल रही हूँ, मेरा एक ही मकसद रहेगा। मुझे पता है कि भारतीय जनता पार्टी अपने एलजी साहब के थ्रू दिल्ली वालों के खिलाफ षड्यंत्र रचेगी। मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों की फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे। मुझे पता है वो दिल्ली वालों के अस्पताल में फ्री दवाइयाँ रोकने की कोशिश करेंगे। मुझे पता है वो मोहल्ला क्लिनिक बंद करने की कोशिश करेंगे। मुझे पता है वो सरकारी स्कूलों को ख़राब करने की कोशिश करेंगे। तो अगले कुछ महीने तक, जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है, मैं दिल्ली के लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूंगी और Arvind Kejriwal जी के मार्गदर्शन में दिल्ली की सरकार चलाऊंगी।
दोस्तों, मगर Arvind Kejriwal की चुनौती यहां पर खत्म नहीं होती है। वो इसलिए कि अब यह देखना होगा कि अब जबकि उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है तो इसके बाद उनकी राजनीति कौन सी दिशा लेती है। अगर Aam Aadmi Party हरियाणा में राजनीतिक दस्तक दे पाती है और अगर हरियाणा के चुनावों में Arvind Kejriwal एक मुखर आवाज के तौर पर सामने उभर कर आते हैं तो फिर Aam Aadmi Party न सिर्फ दिल्ली, पंजाब और हरियाणा में भी दस्तक देगी जहां पर उसकी मौजूदगी है। और फिर आने वाले दिनों में कहीं ना कहीं वो जमीन तैयार कर देगी Aam Aadmi Party के लिए एक नेशनल पार्टी के तौर पर अपनी दस्तक देना राजनीतिक तौर पर। मगर अब देखना यह होगा दोस्तों कि हरियाणा के चुनावों में Aam Aadmi Party किसे नुकसान पहुंचाती है। भारतीय जनता पार्टी को, जिसकी विश्वसनीयता हर गुजरते दिन के साथ खत्म होती जा रही है। आपने कई वीडियोस देखे होंगे जहां भाजपा के नेताओं को गांव में घुसने नहीं दिया जा रहा है, जहां भाजपा के नेता नहीं उनके सहयोगियों को भी माफी मांगनी पड़ रही है लोगों से। पूर्व गृह मंत्री अनिल विज कहीं जाते हैं उन्हें भागना पड़ता है। ऐसी ढेरों तस्वीरें आ रही हैं न सिर्फ नेताओं की बल्कि उनके समर्थकों की भी। तो एक बात तय है, हरियाणा में इस वक्त भाजपा की हालत पतली है। मगर यहां पर Aam Aadmi Party की क्या मौजूदगी होगी उस पर हमारी निगाह होगी दोस्तों। वो किस तरह से राजनीतिक दस्तक देती है इस पर भी निगाह होगी। और चिंता कांग्रेस के लिए भी है, क्योंकि हुआ क्या है, जब से Arvind Kejriwal प्रकरण सामने उभर कर आया है, भाजपा तो हर बार की तरह उग्र है। उसके पार्टी के नेता लगातार Arvind Kejriwal की तरफ बयान दे रहे हैं, मगर कांग्रेस खामोश है। और इसके दो कारण हैं। कांग्रेस एक धर्म संकट में है क्योंकि Arvind Kejriwal इंडिया गठबंधन का भी हिस्सा है। अब वो लोग Arvind Kejriwal के खिलाफ बहुत ज्यादा बयानात नहीं दे सकते, बहुत उग्र बयानात नहीं दे सकते हैं, मगर कहीं ना कहीं दिल्ली में उन्हें यह भी प्रमाणित करना है कि भाई वो मुख्य विपक्षी दल हैं, क्योंकि हम ये नहीं भूल सकते हैं कि कांग्रेस की तरफ से दिल्ली की राजनीति की सबसे लोकप्रिय और बेहतरीन ब्रांड थी स्वर्गीय शीला दीक्षित। आज उस कांग्रेस का पूरा सूपड़ा साफ हो गया है दिल्ली विधानसभा और न सिर्फ दिल्ली विधानसभा, दिल्ली लोकसभा में भी। तो कहने का अर्थ साफ है, कांग्रेस के सामने एक धर्म संकट है कि Arvind Kejriwal का विरोध किया जाए या उनका समर्थन किया जाए। हालांकि पार्टी के नेता अक्सर बयानात देते रहते हैं, मसलन देवेंद्र यादव ने बयान दिया था कि Arvind Kejriwal ये सारा ड्रामा कर रहे हैं, मगर जिस मजबूती के साथ उन्हें सामने उतरना चाहिए वो सामने उभर कर नहीं आ रहे हैं। और कांग्रेस की दुविधा यह भी है कि अब पंजाब में Aam Aadmi Party और वो सीधे मुकाबले में, अकाली दल बीजेपी दोनों का सुपड़ा साफ हो गया है। पंजाब में इस वक्त राजनीति इन दो पॉलिटिकल पार्टीज के इर्द गिर्द घूम रही है, Aam Aadmi Party और कांग्रेस।
इसीलिए Arvind Kejriwal का साथ दिया जाए या ना दिया जाए, इसको लेकर कांग्रेस में जबरदस्त धर्म संकट है। मगर कांग्रेस को यह धर्म संकट दूर करना होगा, नहीं तो कहावत है ना, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, धोबी का कुत्ता ना घर का जी। तो यह दिक्कत सामने उभर कर आ रही है। मगर जैसा कि मैं लगातार आपको बतला रहा हूं दोस्तों, Arvind Kejriwal ने यह प्रमाणित कर दिया है कि लड़ाई कैसे लड़नी है। वो ना सिर्फ मिसाल कायम कर रहे हैं बल्कि अंतर भी दिखा रहे हैं। क्योंकि हो क्या रहा है दोस्तों, भाजपा अब बुरी तरह से एक्सपोज्ड है। कुछ चेहरे जिसका जिक्र मैं लगातार करता रहता हूं, छगन भुजबल, अजीत पवार, नारायण राणे, अशोक चव्हाण, इन सब पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप किसी और ने नहीं, भाजपा ने लगाए थे। भाजपा की एजेंसीज ने ही छगन भुजबल को जेल भेजा था। मगर आज ये लोग बहुत ही कंफर्टेबली, बहुत ही सम्मानपूर्वक भाजपा की गोद में बैठे हुए हैं। Aam Aadmi Party यही तो कह रही है कि Arvind Kejriwal भी चाहते तो इस तरह से आपकी गोद में बैठ जाते, मगर अगर दो मुख्यमंत्रियों ने इसकी मिसाल कायम की है तो वो एक Arvind Kejriwal हैं और दूसरे हेमंत सोरेन। हेमंत सोरेन भी नहीं झुके और जब वो बेल पर रिहा होके आए तब पूरी कोशिश थी भाजपा की कि जेएमएम को तोड़ दिया जाए। यही वजह है कि चंपई सोरेन जो हैं वो अपने पद से इस्तीफा देते हैं। पहले यह कोशिश होती है कि चंपई सोरेन अपनी एक आदिवासी पृष्ठभूमि की पार्टी बना लें, मगर जब वो नहीं होता तो चंपई सोरेन भाजपा में शामिल हो जाते हैं। वो चंपई सोरेन जिन्हें हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री बनाया था। सोरेन चाहते तो अपनी पत्नी को बना सकते थे, मगर उन्होंने ऐसा नहीं किया। मगर भाजपा ने यहां खेल कर दिया और इसी खेल का जिक्र बार-बार विपक्ष कर रहा है। और एक और चीज दोस्तों याद कीजिए, जब Arvind Kejriwal ने इस्तीफे की बात कही थी तब भाजपा क्या कह रही थी कि अब उनकी पत्नी सुनीता केजरीवाल मुख्यमंत्री बन जाएंगी। ऐसा हुआ तो नहीं दोस्तों। कौन मुख्यमंत्री बना? Atishi बनी। बेशक Atishi Aam Aadmi Party की टॉप लीडरशिप में है, मगर हम ये ना भूलें जब ये पूरा मामला चल रहा था, जब पार्टी के तमाम बड़े नेता जेल में थे, तब Atishi ही Aam Aadmi Party के चेहरे के तौर पर सामने उभर कर आई थी। इसीलिए Atishi को तो मुख्यमंत्री बनना तय था, सिर्फ इसलिए नहीं कि वो Arvind Kejriwal की बहुत करीबी हैं या टॉप लीडरशिप में शुमार हैं, वो इस पूरे क्राइसिस का चेहरा भी बनी थी। और दिल्ली चाहेगा कि Aam Aadmi Party में Arvind Kejriwal की जगह कोई नया चेहरा आए, तो नए चेहरे के तौर पर एक महिला मुख्यमंत्री आ रही हैं जो दिल्ली के लिहाज से एक बिल्कुल नई चीज होगी। अब सबसे बड़ी बात दोस्तों, चुनाव कब होने हैं? भाजपा तो कह रही है हम अक्टूबर नवंबर के लिए तैयार हैं। वीरेंद्र सचदेवा ने यह बयान दिया था, Arvind Kejriwal भी ये कह रहे हैं। अब देखना यह है दोस्तों, ये चुनाव नवंबर में होंगे महाराष्ट्र के साथ या फिर फरवरी में ही होंगे जब का प्लान है, क्योंकि अब सरकार तो नहीं गिर रही है। यह इस बात पर निर्भर करेगा कि आने वाले दिनों में क्या Atishi Marlena और उनके तमाम जो मंत्री हैं वो अपने पदों से इस्तीफा देंगे और क्या विधानसभा भंग हो जाएगी, जिसके बाद कोई विकल्प नहीं बचेगा चुनाव लड़ने का। इसकी गुंजाइश कयासों के बीच है दोस्तों, अभी फिलहाल ऐसी गुंजाइश दिखाई नहीं दे रही है। भाजपा को इस बात का भी डर है कि महाराष्ट्र में उसकी हालत कमजोर है, हरियाणा में उसकी हालत कमजोर है। अगर हरियाणा में चुनाव हार गए और उसके बाद अगर महाराष्ट्र में भी चुनाव हार गए तो जाहिर सी बात है कि ऐसी उल्टी गिनती शुरू होगी जो तूफान की शक्ल ले लेगी और जाहिर सी बात है उसका प्रभाव दिल्ली के चुनावों में भी पड़ेगा। जैसे जैसे भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े चेहरे, सबसे बड़े ब्रांड प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता कम होती जाएगी, विश्वसनीयता कम होती जाएगी, वैसे वैसे भाजपा की मुश्किलें बढ़ती जाएंगी। क्योंकि देखिए भाजपा के साथ क्या दिक्कत है, वो स्थानीय चुनाव भी लड़ती है ना, यानी कि नगर पालिका के चुनाव भी लड़ती है तो उसमें चेहरा प्रधानमंत्री का होता है, उनकी कोई नीतियां कुछ नहीं होता है। विधानसभा चुनाव, नगर पालिका चुनाव से लेकर सांसद के चुनाव, सब जगह चेहरा सिर्फ प्रधानमंत्री होता है। और अगर प्रधानमंत्री की विश्वसनीयता खत्म होती है तो भाजपा मुश्किल में है। आज की तारीख में भाजपा इस कदर केंद्रित हो गई है प्रधानमंत्री के करिश्मे पर कि अगर प्रधानमंत्री की लोकप्रियता खत्म हुई तो मान के चलिए भाजपा खत्म। अगर आने वाले कई राज्यों में भाजपा लगातार हारती जाती है तो एक भविष्यवाणी की जा सकती है और बहुत ही सुरक्षित अंदाज में भाजपा की न सिर्फ उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए भी मुश्किलात पैदा होंगे। जनता देख रही है और विपक्ष भी बार-बार जनता को समझा रही है कि भाजपा का अगर कोई साथ है, कोई सहयोगी है तो सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी, इसके बगैर भाजपा अपनी राजनीति नहीं कर सकती और इसी का इस्तेमाल Arvind Kejriwal के खिलाफ किया गया था। राजनीति बहुत दिलचस्प है दोस्तों और इस मंच पर उसका बारीक महीन एनालिसिस मैं लगातार पेश करता रहूंगा। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार। स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।